Last topic of the chapter, stakeholder. पहले भी पढ़ा हुआ है, हर वो बंदा, हर वो ग्रुप, हर वो इदारा जो बिला वास्ता या बिल वास्ता ऑर्गेनाइजेशन के साथ अटैच होता है, ऑर्गेनाइजेशनल ऑपरेशंस जो है उस बंदे को या उस ग्रुप का या उस एंटिटी को अफेक्ट करते हैं, उसे हम लोग जो है वो स्टेक होल्डर कहते हैं। स्टेक होल्डर, शेयर होल्डर को हम लोग स्टेक होल्डर कहते हैं। बॉन्ड होल्डर जो है, लेंडर्स ऑफ द कंपनी जो है वो स्टेक होल्डर होते हैं। सप्लायर्स, कस्टमर्स जो हैं, गवर्नमेंट्स जो हैं, एम्प्लॉयज़ जो हैं, फिर इसके बाद प्रेशर ग्रुप्स जो हैं, ये स्टेक होल्डर्स की लिस्ट में आते हैं। जनरल पब्लिक जो है वो स्टेक होल्डर की लिस्ट में आती है। स्ट्रेटेजिक कंसर्न क्या है, क्यों हम लोग जो है वो स्टेक होल्डर के बारे में जो है वो पढ़ते हैं। हर स्टेक होल्डर का ऑर्गेनाइजेशन में इंटरेस्ट होता है, इस वजह से ये आ, हम लोग इसको पढ़ते हैं, हमें पता होना चाहिए। हर स्टेक होल्डर की पावर, लेवल ऑफ पावर जो है वो डिफरेंट है, इसलिए वो हमारे लिए पॉइंट ऑफ फोकस बन जाता है, इसलिए हमारे लिए उसको स्टडी करना रेलिवेंट हो जाता है। हम लोग कॉरपोरेट लाइफ में डिफरेंट डिसीजंस लेते हैं, तो हमारे डिसीजंस की वजह से वो तमाम ग्रुप्स, वो तमाम एंटिटीज जिनका इंटरेस्ट होता है ऑर्गेनाइजेशन में, वो अफेक्ट होती हैं, लिहाजा वो बदले में हमें अफेक्ट कर सकती हैं। तो उनसे अफेक्ट होने से पहले बेहतर नहीं है कि हम ये जान लें कि हमारा जो स्टेक होल्डर है उसकी लेवल ऑफ पावर कितनी है और उसका लेवल ऑफ इंटरेस्ट कितना है। हमारे डिसीजन की वजह से अगर उसका लेवल ऑफ इंटरेस्ट हाई है तो वो ज्यादा अफेक्ट होगा। अब हमें ये जानना है कि वो कितनी फोर्स के साथ मुझे अफेक्ट करेगा, इसका मतलब है उसका लेवल ऑफ पावर जो है वो मेरे लिए रेलिवेंट हो जाता है। तो लेवल ऑफ पावर और लेवल ऑफ इंटरेस्ट जो है वो मेरे लिए रेलिवेंट है, किसके? स्टेक होल्डर के। <clears throat> स्टेक होल्डर्स की एक्सपेक्टेशंस होती हैं, क्यों एक्सपेक्टेशंस होती हैं ये आप लोग खुद पढ़िएगा, इंशाल्लाह समझ आ जाएगी। उनके पास पावर्स कहाँ से आती हैं <clears throat> ये भी आपको जो है वो समझ आ जाएगी। उनके दरमियान कॉन्फ्लिक्ट होता है, आ सकता है, क्यों इनके दरमियान जो है वो कॉन्फ्लिक्ट रेज हो सकता है, ये भी जो है आप लोग पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी। ये हमारे लिए रेलिवेंट है। मैंने पहले भी बताया था कि एसएफए मॉडल में, एसएफए मॉडल में जब हम लोग एक्सेप्टेबिलिटी की बात करते हैं तो वहां पे भी स्टेक होल्डर की एक्सेप्टेबिलिटी हम लोग जो है वो देखते हैं। स्टेक होल्डर में हमने कहा था कि कुछ जो हैं वो हमारे लिए इंतहाई इंपॉर्टेंट है और कुछ हमारे लिए लीस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। मुझे कैसे पता भाई? जब हम लोगों ने ये Stakeholder Analysis किया तो पता लगा। सवाल पैदा होता है कि हम लोग Stakeholder Analysis कैसे करेंगे, तो जवाब आता है मेंडिलो सामने आ जाता है। मेंडिलो कहता है कि मैं तुम्हें एक मैप दे देता हूं, इस मैप के accordingly stakeholder A, stakeholder B, stakeholder C, stakeholder D को जो है इवेलुएट कर लो, तो तुम्हें पता लग जाएगा कि तुम्हारे लिए the most important और लीस्ट इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर जो है वो कौन कौन सा है। तो चलिए देखते हैं Stakeholder Analysis में जो है वो क्या लिखा है। Stakeholder Analysis में पहले बात क्या है कि भाई हमें ये देखना है कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर कौन सा है और लेस इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर जो है वो कौन सा है। ये आप प्रोसेस जो है वो पढ़िएगा, इंशाल्लाह समझ आ जाएगा। टूल कौन सा है हमारे पास, अ, स्टेक होल्डर को एनालाइज करने के लिए? मेंडेलो का स्टेक होल्डर मैप जो है वो हमारे पास एक टूल है जिसकी मदद से हम लोग इसको इवेलुएट कर सकते हैं। अब ये मैप है क्या है? ये टू डायमेंशनल मैप है। एक डायमेंशन पे हम लोग लेवल ऑफ इंटरेस्ट ले लेते हैं, एक डायमेंशन में हम लोग लेवल ऑफ पावर ले लेते हैं। जब दो डायमेंशन है तो इसका मतलब है हमारे पास फोर मैट्रिक्सेस आ सकते हैं, हमारे पास चार क्वाड्रेंट्स आ सकते हैं। अब ये फोर क्वाड्रेंट कैसे आ सकते हैं? ये वाला, ये लेवल ऑफ इंटरेस्ट है फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पे लेवल ऑफ पावर है, यहाँ पे हाई है, यहाँ पे लो है, यहाँ पे लो है, यहाँ पे हाई है। तो भाई यहाँ पे देखिए चार क्वाड्रेंट आ जाएंगे। यहाँ पे हमारे पास लो इंटरेस्ट और हाई पावर है। फॉर एग्जाम्पल गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट का इतना ज़्यादा इंटरेस्ट कोई नहीं होता किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, लेकिन उसकी पावर बड़ी ज़्यादा होती है। फिर इसके बाद हाई इंटरेस्ट है, हाई पावर है, major share holders, major share holders हो सकते हैं और मेजर लेंडर्स हो सकते हैं, बॉन्ड होल्डर्स जो है वो हो सकते हैं, उनका इंटरेस्ट भी काफ़ी ज़्यादा होता है और उनके पास पावर्स भी काफ़ी ज़्यादा होती हैं। फिर उसके बाद low interest low power general public, ठीक है, और यहां पे देखना है हाई इंटरेस्ट लो पावर, ये कोई हाई इंटरेस्ट है, ये शेयर होल्डर्स हैं, इंटरेस्ट तो हाई है लेकिन माइनर शेयर होल्डर है बेचारा, प्रॉफिट की तलाश में है लेकिन इतनी ज़्यादा शेयर होल्डर नहीं है कि वो कॉर्पोरेट डिसीजंस को जो है वो अफेक्ट कर सके। अब यहाँ पे जो है वो गवर्नमेंट भी आ सकती है, लो इंटरेस्ट यहाँ पे, अच्छा हाई इंटरेस्ट है, लो पावर है, हाई यहाँ पे हमारे प्रेशर ग्रुप्स भी आ सकते हैं, हाई इंटरेस्ट हाई पावर है, हाई इंटरेस्ट हाई पावर है। अब ये देखना पड़ेगा कि हमारा कॉर्पोरेट कॉन्टेक्स्ट कैसा है। हो सकता है एक कॉन्टेक्स्ट हमें ऐसा मिले जिसमें प्रेशर ग्रुप्स है उनका इंटरेस्ट तो काफी ज्यादा है लेकिन उनके पास इतनी पावर नहीं है। तो ये it depends on the corporate context. मतलब क्या है, बताने का मकसद क्या है कि हमें थीम समझ में आना चाहिए। एग्जामिनर हो सकता है कि हमें इस तरह का कॉन्टेक्स्ट दे दे, लेकिन अगर हमने रट्टा लगाया हुआ है तो हम यही समझेंगे कि हाई इंटरेस्ट हाई पावर मतलब प्रेशर ग्रुप है, लेकिन जो कॉन्टेक्स्ट है उसमें एग्जामिनर ये कह रहा है कि भाई जो प्रेशर ग्रुप है उसके पास पावर तो कम है लेकिन उसका इंटरेस्ट बड़ा ज्यादा है।
गॉट इट? तो इस तरीके से अब जो ग्रुप, जिस ग्रुप के पास इंटरेस्ट, जिस जो ग्रुप का इंटरेस्ट कम है लेकिन पावर ज्यादा है, उसके अकॉर्डिंगली स्ट्रैटेजी भी हमारी जो है वो डिफरेंट होगी as compare to the group जिसका इंटरेस्ट भी ज्यादा और पावर भी ज्यादा है। वो क्या स्ट्रैटेजीज हैं वो यहाँ पे बल्कि मैंने मेंशन भी कर दी हैं। इनको सेटिस्फाई रखिए, इनको जो है वो मॉनिटर करते, क्यों मॉनिटर करते रहना है, ये यहाँ से यहाँ ना चले जाए, यहाँ से यहाँ ना चले जाए, यहाँ से यहाँ ना चले जाए, क्योंकि अगर ये बंदे ये ये इस ग्रुप में से कोई एक एंटिटी यहाँ से निकल के यहाँ पे चली जाती है, हमें पता ही कोई नहीं है, तो वो तो हो सकते हैं हमारे, हमें जो है वो आ, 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 हमारे पर लीगल केस कर दे, हमें मुश्किल में डाल दे। तो इस वजह से हमें जो है वो मॉनिटर करना पड़ेगा और इनको मैनेज क्लोजली करना है और इनको इन्फॉर्म्ड रखना है। ये बस हमें जो है वो याद रखना होगा।